80 साल पहले बनाया गया विशाल Hoover Dam आज भी मजबूती से खड़ा है और अमेरिका में IRRIGATION, बाढ़ रोकने और बिजली उत्पादन के काम आता है। तेज बारिश में भी आप Hoover Dam को ऐसे Overflow होते हुए और तबाही मचाते हुए नहीं देखेंगे। Hoover Dam के इंजीनियरिंग रहस्यों में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप Hoover Dam के Design Engineer Mr. John Savage की भूमिका निभाएंगे और Arizona की Colorado नदी पर इस बड़े से डैम का डिजाइन और Construction करेंगे। मिस्टर जॉन सैवेज की सर्वे करने वाली टीम ने Colorado नदी के पीछे ब्लैक कैनियन पहाड़ों को चुना। इसकी वजह इन पहाड़ों की ऊंचाई अच्छी है और इनके बीच में पतले गैप्स हैं, जिसकी वजह से वो कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स की काफी बचत कर सकते थे। लेकिन इस प्रोजेक्ट के मुख्य इंजीनियर के लिए अभी भी कई सारी डिजाइन चुनौतियां मौजूद थीं। चलिए एक समान चौड़ाई की एक सीधी कंक्रीट की दीवार की डिजाइन के साथ शुरुआत करते हैं। पानी के तेज दबाव की वजह से दीवार मुड़ जाएगी और खराब हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस बेंडिंग की वजह से बाहर के फाइबर लंबे हो जाएंगे और अंदर के फाइबर छोटे हो जाएंगे। इस सिनेरियो की वजह से दीवार की डाउनस्ट्रीम साइड पर खिंचाव होगा और अपस्ट्रीम साइड पर संकुचन होगा। जब कंक्रीट पर टेंसाइल स्ट्रेस लगाया जाता है तो इस पर आसानी से दरार आ जाती है। इस समस्या को सुलझाने के लिए आमतौर पर आधुनिक बिल्डिंग्स में स्टील बार्स का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि स्टील रॉड्स आसानी से टेंसाइल लोड को कैरी कर सकती है। लेकिन मिस्टर जॉन सैवेज के पास इससे भी आसान सोल्यूशन था, जिसमें स्टील रॉड की जरूरत नहीं थी। दी आर्च डैम टेक्नोलॉजी। जब आप किसी डैम को कर्वेचर देते हैं तो ये एक आर्च डैम बन जाता है। जैसा दिखाया गया है, ये आर्च डैम पानी की लोडिंग के चलते अपना रूप बदल लेता है। अब अगर आप डैम के इस बदले हुए आकार की तुलना इसके मूल आकार के साथ करेंगे तो आप देख पाएंगे कि अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम फाइबर्स दोनों की ही लंबाई कम हो रही है, जिसका मतलब ये है कि डैम की बॉडी में कंप्रेसिव लोडिंग हो रही होगी। कंक्रीट तेज कंप्रेशन फोर्सेस का सामना कर सकता है। ये आर्च डैम टेक्नोलॉजी की खूबसूरती है। लेकिन अगर डैम को सर्विस में रखा जाए तो पानी के दबाव की वजह से ये गिर सकता है। हम नीचे बेस की तरफ थोड़ा-थोड़ा करके डैम की चौड़ाई बढ़ाकर इस समस्या को सुलझा सकते हैं। ये तरीका डैम बॉडी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी को कम कर देगा। सेंटर ऑफ ग्रेविटी जितनी कम होगी, उस ऑब्जेक्ट की स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। हमने जो डिजाइन अभी हासिल की है उसे ग्रेविटी आर्च डैम कहा जाता है और इस डिजाइन के साथ टेंसाइल स्ट्रेस और स्टेबिलिटी की समस्या को सुलझाया जा सकता है। ये बढ़ती हुई चौड़ाई वाली डिजाइन शियर फोर्सेस को भी रेजिस्ट कर सकती है। डैम के बॉडी पर पानी के दबाव का डायग्राम एक समान नहीं होता है, लेकिन इसका आकार ट्रायंगल की तरह होता है और ये बेस की तरफ बढ़ता है। हालांकि बेस की तरफ डैम का एरिया भी बढ़ रहा होता है, इसलिए हर क्रॉस सेक्शन पर शियर स्ट्रेस की वैल्यू लगभग एक जैसी होती है।
सैवेज के लिए अगली बड़ी चुनौती थी डैम की ऊंचाई। डैम की ऊंचाई जितनी ज्यादा होगी, उसकी पानी स्टोर करने की क्षमता भी उतनी ज्यादा होगी। बिजली उत्पादन और बाढ़ नियंत्रण के लिए ये एक फायदा है, लेकिन क्या पहाड़ की दीवारों जितनी ऊंचाई का डैम बना पाना मुमकिन है? सबसे पहले हमें डैम के लाइफ स्पैन के दौरान होने वाले अधिकतम बाढ़ के बहाव को एनालाइज करना पड़ेगा, जो उस क्षेत्र के रेनफॉल डेटा और कैचमेंट एरिया पर निर्भर करता है। इतने ऊंचे डैम को बनाने के बाद पानी के अधिक बहाव होने पर भी अगर डैम अपनी पूरी क्षमता तक नहीं भर रहा है तो इसका मतलब है कि इसे ओवर डिजाइन कर दिया गया है। इसके अलावा ऊंचे डैम को बनाने के लिए ज्यादा मटेरियल्स चाहिए होते हैं, जिसकी वजह से उसकी कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट अचानक से बढ़ जाती है। इसलिए मिस्टर सैवेज ने ऐसी ऊंचाई चुनी जो कॉस्ट इफेक्टिव थी, आसपास के शहरों की पानी की मांग के अनुसार थी और बाढ़ को भी नियंत्रित कर सकती थी। उन्होंने 726 फीट की ऊंचाई चुनी। इस डैम का मुख्य डिजाइन हिस्सा अब पूरा हो चुका है। अब है सबसे ज्यादा दिलचस्प हिस्सा, इसका कंस्ट्रक्शन करना। एक आर्च ग्रेविटी डैम होने की वजह से इसे लोड को ट्रांसफर करने के लिए मजबूत पहाड़ी दीवारें चाहिए। चलिए पहाड़ों का क्रॉस सेक्शन लेते हैं। आप देख सकते हैं कि सरफेस के पत्थर हवा पानी से नष्ट हो चुके और काफी कमजोर हैं। इसलिए हूवर के कंस्ट्रक्शन के दौरान सबसे पहला काम यह था कि इन सभी कमजोर पत्थरों को तब तक हटाया जाए जब तक केवल वर्जिन पत्थर न बचे। वर्जिन पत्थरों के लिए कारीगरों ने जैक हैमर्स की मदद से होल ड्रिल किए और डायनामाइट को इस्तेमाल करके उन्हें ब्लास्ट किया। ब्लास्ट करने के बाद दीवारों से ढीले पत्थरों को हटाने के लिए रस्सियों के जरिए एक्रोबेटिक कारीगरों को भेजा गया और खुदाई से निकली मटेरियल्स को ट्रक्स के जरिए ट्रांसफर किया गया। इस डैम का साइड की दीवारों के साथ एक मजबूत जोड़ होना चाहिए। इस मकसद के लिए उन्होंने फिर से डायनामाइट एक्सप्लोजन का इस्तेमाल करके एक आर्च के आकार में पहाड़ की दीवार की खुदाई की। डैम की बॉडी इन खुदाई किए हुए गहरे होल्स के अंदर से बननी शुरू होती है, जिसकी वजह से पहाड़ की दीवार और डैम का कनेक्शन बहुत मजबूत हो जाता है। अब अगला बड़ा सवाल यह है कि जमीन इतने बड़े डैम का वजन कैसे सहेगी। खुदाई के दौरान हार्ड स्ट्राटा नाम की मिट्टी की मजबूत लेयर तक पहुंचना जरूरी होता है। हार्ड स्ट्राटा को ढूंढने के लिए कारीगरों ने पावर शवल्स का इस्तेमाल किया और 135 फीट की गहराई तक नदी के तले की खुदाई की। जितनी डैम की बेस की चौड़ाई थी, उतनी ही चौड़ाई तक नदी के तले की खुदाई की गई। हमने अभी तक एक बात नहीं बताई है, वो ये है कि ये सभी काम शुरू करने से पहले उन्हें नदी के बहाव को दूसरी दिशा में मोड़ना पड़ा था। ऐसा करने के लिए उन्होंने टेम्पररी कॉफर डैम्स और डाइवर्जन टनल्स बनाए थे।
अब बारी है कंक्रीटिंग की। कंक्रीटिंग के लिए हमें पहले फॉर्म वर्क की व्यवस्था करनी चाहिए, जो कि लकड़ी का बना हुआ होता है। फोम वर्क या मोल्ड बनाने के बाद हम कंक्रीट डालना शुरू करेंगे। लेकिन यहाँ पर मुख्य समस्या यह है कि जब सीमेंट पानी के साथ रिएक्ट करता है तो गर्मी पैदा करता है। इस प्रोजेक्ट की स्केल को ध्यान में रखते हुए अगर एक ही बार में सारा कंक्रीट डाल दिया जाए तो इतनी गर्मी पैदा हो जाएगी कि कंक्रीट में मटेरियल एक्सपेंशन और थर्मल क्रैक्स आ जाएँगे, जिसकी वजह से प्रोजेक्ट फेल हो जाएगा। इस समस्या को सुलझाने के लिए यहाँ एक कंस्ट्रक्शन इनोवेशन है। इंजीनियर्स ने चतुराई के साथ पूरे डैम के एरिया को 50 बार 50 फीट के कई सारे ब्लॉक्स में बांट दिया और एक एक करके ब्लॉक मोल्ड वर्क में कंक्रीट डाला। कंक्रीट की इन छोटी छोटी मात्राओं को ठंडा होने में काफी कम समय लगा। साथ ही उन्होंने इन ब्लॉक्स में दो इंच डायमीटर के स्टील पाइप्स भी गाड़ दिए। इन पाइप्स में ठंडा पानी था, जो कंक्रीट के तापमान को नियंत्रित करके इसे जल्दी और आसानी से सेट कर देता था। कंक्रीट के हार्ड होने के बाद कारीगरों ने इन स्टील पाइप्स को एक ग्राउट सीमेंट स्लरी से भर दिया। ये तकनीक इतनी इफेक्टिव रही कि आज तक Hoover Dam में एक भी दरार नहीं आई है। अब चलिए Hoover Dam के सबसे बड़े उपयोग, यानी कि बिजली के उत्पादन की बारीकियों को समझते हैं। आपने डैम की वाटर बॉडी के अंदर चार बड़े टावर्स को देखा होगा। ये इनटेक टावर्स हैं। इन टावर्स की ऊंचाई के साथ कई गेट्स पानी के बहाव को नियंत्रित करते हैं। इनटेक टावर्स को इन 500 फुट लंबे पेन स्टॉक्स के साथ कनेक्ट किया जाता है, जो पानी को टरबाइन तक ले जाते हैं। बिजली का उत्पादन करने के लिए मिस्टर सैवेज ने डाउनस्ट्रीम डैम के बेस पर एक यू शेप का पावर प्लांट डिजाइन किया। पेन स्टॉक से आने वाला पानी फ्रांसिस टाइप वर्टिकल टरबाइंस को घुमाता है, जो फिर आगे कई सारे इलेक्ट्रिक जनरेटर्स को घुमाता है। इनमें से हर एक जनरेटर एक लाख लोगों के लिए पर्याप्त बिजली का उत्पादन करता है। बाद में IRRIGATION के लिए इस पानी को डाउनस्ट्रीम आउटलेट के जरिए रिलीज किया जाता है। Hoover Dam एक मिलियन एकड़ से ज्यादा जमीन की IRRIGATION करता है। दिलचस्प बात यह है कि ये डैम दुनिया के सबसे बड़ी मानव निर्मित लेक्स में से एक बनाता है, लेक मीड। इतने बड़े वाटर स्टोरेज फैसिलिटी की वजह से ग्राउंड वाटर रिचार्ज होता है, जिसके चलते आसपास के कुओं के पानी का लेवल भी बढ़ जाता है। Hoover Dam का अगला उद्देश्य है बाढ़ नियंत्रण। बाढ़ या मूसलाधार बारिश की स्थिति में ये डैम जलाशय में पानी को स्टोर करता है और इसे लोगों की जान लेने और डाउनस्ट्रीम एरिया के स्ट्रक्चर्स को तबाह करने से रोकता है। अब चलिए एक छोटी सी डिजाइन चुनौती को देखते हैं। क्या होगा अगर डैम Overflow हो गया? ये बड़ी ही आसानी से डाउनस्ट्रीम बने हुए स्ट्रक्चर्स को नुकसान पहुँचा सकता है।
ऐसी किसी समस्या को सुलझाने के लिए उन्होंने अपस्ट्रीम डैम के दोनों तरफ स्पिलवेज नाम के पैसेजवेज बना दिए हैं ताकि पानी को डाउनस्ट्रीम बहाया जा सके। ये स्पिलवेज डैम के ऊपर वाले हिस्से से 27 फीट नीचे मौजूद हैं। अगर पानी उस लेवल तक पहुंच जाता है तो ये स्पिलवेज में बहना शुरू हो जाता है। क्या आपको पता है कि आप Hoover Dam के बॉडी के अंदर चल सकते हैं? इस डैम के बॉडी में कई सारी सुरंगें छुपी हुई हैं। उन्हें वाटर सीपेज नाम की प्रक्रिया की वजह से ये सुरंगें बनानी पड़ी, जिसके बारे में हमें पहले से ही पता है। जब लिक्विड पर प्रेशर पड़ता है तो वो हमेशा पोरस मटेरियल के जरिए बाहर निकलने की कोशिश करता है। यहां पर पानी के मॉलिक्यूल्स सीपेज इफेक्ट की वजह से डैम के बॉडी के नीचे मौजूद मिट्टी के जरिए बह जाते हैं। यहां पर समस्या यह है कि इस बहाव की वजह से डैम के बेस पर एक हाई अपलिफ्ट दबाव जनरेट होता है, जो कि इसकी स्टेबिलिटी को बहुत कम कर देता है। इसलिए मिस्टर सैवेज ने एक गैलरी डिजाइन की, एक टनल जो कि डैम के बॉडी और बेस से सारे सीपेज वाले पानी को इकट्ठा करता है। ये एक्शन अपलिफ्ट दबाव को काफी हद तक कम कर देता है। इकट्ठा किए हुए पानी को फिर सुरक्षापूर्वक डिस्चार्ज कर दिया जाता है। ये गैलरीज छेद या दरार की जांच करने के लिए भी पैसेज वे देती हैं। भविष्य पर केंद्रित नजरिया और इतनी बारीकी से बनाई गई इंजीनियरिंग योजना की वजह से Hoover Dam आज भी मजबूती के साथ खड़ा हुआ अपने देश की सेवा कर रहा है। हमें उम्मीद है कि इस इंजीनियरिंग के बारे में जानने में आपको मजा आया होगा। वीडियो खत्म होने से पहले Lesics उन छियानवे कारीगरों को श्रद्धांजलि देना चाहता है जिन्होंने इस बड़े से डैम को असलियत में बदलने के लिए अपनी जान गंवा दी। आपसे फिर मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।